हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं Laws of Exponent. ये कंसेप्ट आप ऑलरेडी एट स्टैंडर्ड के अंदर प्रीवियस क्लासेस के अंदर पढ़ चुके हो, Laws of Exponent. यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको ये आठ लॉज याद रखने हैं जिसके बेसिस पे हम आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और एक्सरसाइज 1.6 भी सॉल्व करेंगे। So laws of exponents, there are eight rules. The first rule is a raise to m multiply a raise to n. देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे दोनों का ये a raise to m, इसमें जो a है that is called base and m is called power. Okay, so यहाँ पे दोनों के अंदर आप देख सकते हो बेस क्या है आपका, सेम है, बीच में कौन सी साइन है, मल्टीप्लिकेशन की, तो पावर का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, a raise to m plus n. For example suppose हम लेते हैं two raise to three multiply two raise to two. यहां पे आप देख सकते हो स्टूडेंट्स दोनों का बेस क्या है, सेम है। बेस अगर सेम है, बीच में मल्टीप्लाई की साइन है, तो हम क्या करेंगे, पावर का प्लस कर देंगे। तो एक बार टू लिखेंगे कॉमन बेस और दोनों का प्लस, यानी three plus two, that is two raise to five. Clear? So this is the example of this first rule. Now the second rule is a raise to m divided by a raise to n. दोनों का बेस सेम है, बीच में साइन डिवाइड की है, तो पावर का जो है आपकी पावर उसका माइनस हो जाएगा। For example two raise to four divided by two raise to three, right. तो यहां पे आप देख सकते हो स्टूडेंट्स दोनों का बेस जो है वो सेम है। अब बेस सेम है, बीच में साइन डिवाइड की है, तो पावर का क्या होगा, minus four minus three, that is two raise to one. Clear है स्टूडेंट्स? ओके। अब यहां पे थर्ड रूल है a raise to m raise to n, power की भी पावर है, a raise to m raise to n, power की भी पावर हो तो पावर का मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब m इंटू एन हो गया। For example two raise to three raise to four, तो पावर की भी पावर है यहां पे three raise to four, so power का क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई, तो three multiply four that is two raise to twelve. Is it clear? Okay. Now the fourth rule is, ध्यान से समझना students, <clears throat> a raise to m multiply b raise to m. देखो दोनों का बेस डिफरेंट है बट पावर दोनों की क्या है, सेम है स्टूडेंट्स। जब ऐसा केस हो, ऐसा सिनारियो आपके पास हो, तो हम क्या करेंगे, दोनों बेस का मल्टीप्लाई कर देंगे और ब्रैकेट के बाहर कॉमन पावर m लिख देंगे। For example two raise to three multiply four raise to या फाइव रेस टू थ्री, देखो दोनों का बेस डिफरेंट है बट दोनों की पावर क्या है, सेम है। तो हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर बेस का मल्टीप्लाई, तो 2 मल्टीप्लाई 5, कॉमन पावर लिख देंगे दोनों की 3। सो टू फाइव ज़ा टेन रेस टू थ्री। अगर ऐसा है तो ऐसा भी लिख सकते हो और ये फॉर्म में है तो ये फॉर्म में भी लिख सकते हो, दोनों तरफ हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलो fifth rule is a raise to m divided by b raise to m is equal to, चलो दोनों की बेस डिफरेंट है, बीच सॉरी दोनों का बेस डिफरेंट है, पावर सेम है, बीच में साइन कौन सी है, डिवाइड, तो कॉमन डिवीजन कर देंगे और कॉमन पावर लिख देंगे m। For example eight raise to three upon five raise to three, तो हम क्या करेंगे, eight upon five whole raise to three. अगर ऐसा है तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, ठीक है। चलो <clears throat> सिक्स नंबर का रूल है स्टूडेंट्स कि कोई भी नंबर की जीरो पावर, कोई भी नंबर हो उसकी जीरो पावर हमेशा आंसर क्या मिलेगा, 1। For example five raise to zero that is 1। कोई भी नंबर की जीरो पावर हो तो आंसर क्या आएगा, 1। वैसे ही थाउजेंड रेस टू जीरो तो भी आंसर क्या मिलेगा, 1। जीरो रेस टू जीरो तो भी आंसर क्या मिलेगा, 1। कोई भी नंबर की zero power that is 1। Okay, चलो now a raise to m minus one, sorry a raise to minus m is equal to one upon a raise to m. कोई भी नंबर की अगर माइनस में पावर है, आपकी पावर क्या है, माइनस में, तो उसको 1 अपॉन में ले जाएंगे तो पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। For example two raise to minus three, तो ये पावर जो है इसको अगर पॉजिटिव करना है तो नीचे ले जाएंगे तो 1 upon two raise to three. सिर्फ पावर पॉजिटिव होगी स्टूडेंट्स, बेस में कोई चेंज आएगा नहीं। For example minus five raise to minus three है, माइनस फाइव नंबर की पावर कितनी है, माइनस थ्री, तो हम इसको पॉजिटिव करने के लिए 1 अपॉन में ले जाएंगे तो बेस तो वही का वही रहेगा, सिर्फ पावर पॉजिटिव हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, बेस में कोई चेंज आएगा नहीं। क्लियर? ओके। एट्थ नंबर का क्वेश्चन, अ, रूल देखो, a raise to minus m upon b raise to minus m, दोनों नेगेटिव पावर है तो ये ऊपर चला जाएगा और ये कहाँ जाएगा, नीचे, तो दोनों की पावर क्या हो जाएगी, positive. For example two raise to minus three upon three raise to minus four, तो इसको क्या करेंगे, नीचे वाला जो है वो ऊपर चला जाएगा और ऊपर वाला जो है वो नीचे आ जाएगा, तो दोनों की पावर पॉजिटिव हो जाएगी। तो ऊपर क्या लिखेंगे, three raise to four upon two raise to three. Clear? So this are the 8 laws of exponent, ये आपको याद रखने हैं। Now using this concept, using this rule, we are going to solve some examples.
See, here I have written some questions. Let us try to solve by using this laws of exponents. The first is 2 raised to 2 upon 3 dot, dot मतलब multiplication, 2 raised to 1 upon 3. तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये बेस है और ये पावर है, दोनों का बेस क्या है? सेम, और बीच में मल्टीप्लाई की साइन है। चलो फर्स्ट रूल हमारा क्या था? बेस सेम, बीच में साइन मल्टीप्लाई की, तो पावर का क्या करेंगे? प्लस करेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? 2 raise to two upon three plus one upon three, power का हमने प्लस कर दिया। तो टू रेस टू, चलो दोनों का बेस क्या है? सेम, तो एक बार कॉमन लिख देंगे 3 और ऊपर का प्लस, तो टू प्लस वन थ्री। चलो थ्री थ्री क्या हो जाएगा? कट, तो two raise to one is equal to two. This is the answer, right. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question 2, <clears throat> three raise to one upon five raise to four. तो यहां पे कौन सा रूल अप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स हम? पावर की भी पावर है, तो पावर की भी पावर होती है तो हम क्या करते हैं? दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो क्या लिखेंगे इधर? Three raise to one upon five multiply four. चलो 4 के नीचे कुछ नहीं है तो क्या लिखेंगे? 1। अब यहाँ पे कुछ भी कट होता नहीं है तो ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई और नीचे नीचे का मल्टीप्लाई। तो आंसर में क्या लिखेंगे? थ्री रेस टू फोर वन ज़ा फोर, फाइव वन ज़ा five. This is the answer. Okay, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 3, seven raise to one upon five divided by seven raise to one upon three. Base देखो दोनों स्टूडेंट्स, बेस आप देखोगे स्टूडेंट्स तो दोनों का क्या है? सेम है, पावर डिफरेंट है, बीच में साइन कौन सी है? डिवाइड की। चलो अगर बेस सेम हो, साइन डिवाइड की हो, तो पावर का क्या करेंगे? माइनस करेंगे। तो इधर क्या लिखेंगे? Seven raise to one upon five, ऊपर वाला जो नंबर है वो पहले लिखेंगे, माइनस नीचे वाला जो पावर है वो लिखेंगे। चलो यहां पे हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, या तो एलसीएम निकालो या तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। चलो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम, तो ये 3 को इसके साथ, सो थ्री वन ज़ा थ्री, बीच में जो साइन है वो माइनस, फाइव को 1 के साथ, फाइव वन ज़ा फाइव अपॉन इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ओके चलो सेवन, थ्री में से फाइव जाएगा तो क्या बचेगा? Minus two upon fifteen. Clear है स्टूडेंट्स? अब देखो माइनस में पावर है तो माइनस में अगर पावर हो उसको पॉजिटिव बनाना है तो अपॉन में ले जाएंगे, तो one upon seven raise to two upon two, two raise to, sorry, one upon seven raise to two upon fifteen. This is the answer. Clear? ये पावर माइनस थी वो क्या हो गई? पॉजिटिव हो गई।
Fourth question is 13 raise to one upon five multiply 17 raise to one upon five. तो यहाँ पे अब देखो स्टूडेंट्स, बेस डिफरेंट है लेकिन दोनों की पावर क्या है, सेम। तो बेस डिफरेंट हो, पावर सेम, बीच में मल्टीप्लाई है तो हम क्या करेंगे, बेस का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 13 मल्टीप्लाई 17 रेस टू वन अपॉन फाइव, एक बार कॉमन पावर लिख देंगे। चलो 13 और 17 का मल्टीप्लाई करें तो 0 1 सेवन ज़ा सेवन, वन वन ज़ा वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, टू थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री प्लस टू फाइव, तो two hundred and twenty one raise to one upon five. This is the answer. Clear है स्टूडेंट्स? सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि कैसे हम सिंप्लीफाई करते हैं using laws of exponent, right? So now using this concept we are going to solve exercise 1.6. चलो exercise 1.6, the first question is find the value of following. बहुत ही ध्यान से समझना स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन को। Find the value of following. Okay, the first question is 64 raised to 1 upon 2. तो इधर ध्यान दो स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है इसके अंदर, 64 raised to 1 upon 2 है, राइट? तो आपको इधर ध्यान दो, याद रखना है ये चीज। नीचे जो नंबर कौन सा है, 2 है। डिनोमिनेटर में क्या है पावर की, 2। तो हम ये जो 64 है उसको ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे जिसकी पावर 2 हो। फॉर एग्जाम्पल 64 यानी 8 का स्क्वायर हो गया, यस और नो? रेस टू क्या लिखेंगे, वन अपॉन टू। 64 की जगह क्या लिखा, 8 का square raise to one upon two. मैंने क्या बोला, इधर 2 था इसलिए इसको पावर 2 हो ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पे कौन सा रूल अप्लाई करेंगे, पावर की भी पावर हो तो क्या करेंगे, multiply 8 raise to 2 multiply one upon two, two के नीचे कुछ नहीं तो 1। चलो यहाँ पे 2 2 क्या हो जाएगा, कट, तो क्या बचेगा, 8 raise to 1 is equal to 8। This is the answer, right? Okay <clears throat> चलो ये next question is 32 raise to one upon five. तो मैंने आपको अभी बताया नीचे पावर देखो क्या है, 5 है। 32 को भी ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करो जिसकी पावर 5 आती हो। चलो तो 32 के फैक्टराइज करने के, चलो हम यहाँ पे करते हैं 32 के फैक्टर्स।
तो थर्टी टू टू से डिवाइड करो तो टू से सिक्सटीन, टू से एट, टू से टू, टू से वन। देखो कितनी बार टू आया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार टू आया। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं student, two raise to five. Thirty two की जगह ये लिखा और पावर वन अपॉन फाइव तो थी एज इट इज। चलो पावर की भी पावर है तो क्या करेंगे, पावर का मल्टीप्लाई कर देंगे। फाइव फाइव क्या हो गया, कट, तो क्या बचेगा two raise to one, that is two. Clear है? नीचे नंबर देखना है आपको, नीचे जो नंबर हो उसके फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। चलो the next question is 125 raise to one upon three. चलो अब पावर देख सकते हो, नीचे पावर कितनी है, थ्री, तो 125 को ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे जिसमें पावर थ्री आती हो। चलो 125 के फैक्टर्स करेंगे तो 5 से डिवाइड करें तो फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा, फाइव फाइव ज़ा, फाइव वन ज़ा। फाइव कितनी बार आया, वन टू थ्री बार। तो क्या लिखेंगे इसकी जगह, ये 125 की जगह क्या लिखेंगे, five raise to three whole raise to one upon three. चलो पावर की भी पावर हो तो क्या करेंगे, पावर का मल्टीप्लाई कर देंगे स्टूडेंट्स, तो थ्री थ्री क्या हो जाएगा, कट, तो आंसर क्या बचेगा, फाइव। क्लियर? आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर वन समझ में आ गया होगा। So this was the question number one of exercise 1.6। Now moving to the next question. Question number two is find the following, find the value of following questions. चलो the first question is nine raise to three upon two. देखो स्टूडेंट्स, अभी हमने क्वेश्चन वन में जो सॉल्व किया वैसे ही करना है। आपको नीचे की पावर देखनी है, नीचे कितना है, टू, तो नाइन को ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करो जिसके पावर टू आता है। चलो नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर, तो नाइन की जगह ये लिख सकते हैं थ्री का square raise to three upon two. Okay, clear है स्टूडेंट्स? नाउ पावर की भी पावर हो तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लीकेशन, तो three raise to two multiply three upon two, नीचे कुछ नहीं है तो क्या लिखेंगे, वन। चलो टू टू क्या हो गया, कट, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, थ्री रेस टू क्या बचा, थ्री। चलो थ्री रेस टू थ्री मतलब थ्री को तीन बार मल्टीप्लाई करो तो कितना मिलेगा, ट्वेंटी सेवन। थ्री थ्री ज़ा नाइन नहीं करना है स्टूडेंट्स, three multiply three multiply three, three को तीन बार मल्टीप्लाई करना है, राइट। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती करते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन लिख देते हैं आंसर, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलो question number two is Thirty two raise to two upon five. क्या बोला मैंने, नीचे की पावर देखो कितना है 5, तो 32 के ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करो जिसमें पावर 5 आता हो, तो 32 के फैक्टर्स निकाल दो। अभी हमने किया आगे वाले सम में, क्या लिख सकते हैं, two raise to five and raise to two upon five. चलो अब पावर की पावर है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई 5 5 कट, ये 2 ऊपर पावर कितनी बची 2, चलो 2 का स्क्वायर यानी कितना मिलेगा आपको 4। So this is the answer. Okay चलो next is 16 raise to three upon four. चलो नीचे देखो पावर कितनी है 4, तो 16 को ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करो जिसमें पावर 4 आती हो, तो 16 के फैक्टर्स निकाल दो स्टूडेंट्स। तो क्या लिखेंगे, टू एट ज़ा, टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा एंड टू वन ज़ा। कितनी बार आया 2, 1 2 3 4 हो गए 4 के four raise to power 4 के फॉर्म में। तो क्या लिखेंगे, two raise to four whole raise to three upon four. चलो पावर की पावर है तो क्या करेंगे, multiply 4 4 cancel out, तो क्या बचा two raise to three. Two raise to three मतलब 2 को 3 बार मल्टीप्लाई करना है, तो 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, 2 टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। अभी भी बोल रहा हूँ यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स की गलती होती है, 2 थ्री ज़ा सिक्स करके आंसर लिख देंगे, रॉन्ग हो जाएगा स्टूडेंट्स। ओके चलो fourth question is 125 raise to minus one upon three. Okay आपको नीचे की पावर देखनी है, बेस 3 है तो इसको 3 के फॉर्म में कन्वर्ट करो, तो 125 अभी हमने प्रीवियस सम के अंदर किया 5 raise to three minus one upon three. चलो पावर की पावर तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो 3 multiply minus one upon three, three three cancel out, तो क्या बचा 5 रेस टू माइनस वन। चलो नेगेटिव पावर है उसको पॉजिटिव बनाना है तो क्या है, 1 अपॉन ले जाएंगे, 1 upon five raise to one, यानी आंसर में क्या मिलेगा 1 upon five. This is the answer. Clear है स्टूडेंट्स? सो आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर 2 समझ में आ गया होगा। So this was the question number 2 of exercise 1.6। Now moving to the last question of this exercise, that is question number 3. Question number 3 is simplify the following. So the first question उसके अंदर आपको दिया है Two raise to two upon three multiply two raise to one upon five. चलो two raise to two upon three multiply two raise to one upon five. तो यहाँ पे आप देखो स्टूडेंट्स, बेस दोनों का सेम है और बीच में साइन कौन सी है, मल्टीप्लाई की, तो पावर का क्या कर देंगे, प्लस। तो two raise to two upon three plus one upon five. चलो यहाँ पे दोनों का बेस सेम नहीं है तो क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो टू रेस टू फाइव टू ज़ा टेन प्लस थ्री वन ज़ा थ्री अपॉन थ्री फाइव ज़ा fifteen. Okay, now two raise to ten plus three यानी thirteen upon fifteen. This is the answer. Clear है students? Okay, now the second question is one upon three raise to three whole raise to seven. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अलग-अलग पावर दे देंगे स्टूडेंट्स। चलो तो अलग-अलग पावर देंगे तो वन रेस टू सेवन हो जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी थ्री रेस टू थ्री है और उसकी भी क्या देंगे, सेवन पावर। हमने यहाँ पे क्या किया, ब्रैकेट के बाहर कॉमन था सेवन तो दोनों को दे दिया सेपरेट। तो one raise to seven, three raise to three raise to seven. Okay, चलो वन रेस टू सेवन यानी वन ही होगा। वन को कितनी भी बार मल्टीप्लाई करो आंसर क्या रहेगा स्टूडेंट्स, वन ही रहेगा। चलो three raise to three raise to seven, power की भी पावर, तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो थ्री सेवन ज़ा twenty one. This is the answer. Okay, चलो third question is eleven raise to one upon two divided by eleven raise to one upon four. तो यहां पे क्या होगा स्टूडेंट्स, इलेवन दोनों का बेस सेम है, बीच में साइन डिवाइड की है, तो पावर का क्या हो जाएगा, माइनस। तो eleven raise to one upon two minus one upon four. चलो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर वन ज़ा फोर माइनस टू वन ज़ा टू अपॉन फोर टू ज़ा एट। चलो फोर में से टू जाए तो टू अपॉन एट। चलो यहाँ पे कटिंग होगा पावर में, यस, तो टू वन ज़ा टू फोर ज़ा, तो one upon four. This is the answer. Okay, now the last question is seven raise to one upon two dot eight raise to one upon two. अभी मैंने बताया स्टूडेंट्स डॉट आए मतलब मल्टीप्लिकेशन, तो बेस अलग अलग है लेकिन पावर क्या है, सेम। तो क्या करेंगे, सेवन मल्टीप्लाई एट, बेस का मल्टीप्लाई और कॉमन पावर लिख देंगे वन अपॉन टू। चलो सेवन एट ज़ा fifty six, one upon two. Clear है स्टूडेंट्स? ओके, This is the answer. I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर 3 समझ में आ गया होगा। So this was the end of exercise 1.6 and this is also end of chapter number 1, that is number systems. So I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Just like it, share it with your friends and subscribe my channel if you are new on this channel. Thank you.